नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Lapro LSR Capsule के बारे में। दोस्तों, ये एक एंटासिड कैप्सूल है। इस कैप्सूल्स के यूज़ पेट में होने वाले गैस और एसिडिटी से होने वाले समस्या को ठीक करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। दोस्तों, आइए अधिक विस्तार से जानते हैं। मेरा नाम है Swaraj और आप लोग देख रहे हैं medicine with Swaraj YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Lapro LSR Capsules के यूजेस, बेनिफिट्स और साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर इस Lapro LSR Capsules में प्रयोग किए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें दोस्तों, इस कैप्सूल में दो दवाइयों का कॉम्पोजिशन प्रयोग किए गए हैं। पहला रैबीप्राजोल सोडियम 20 mg and दूसरा लेवोसल्पिराइड 75 mg। दोस्तों, 10 कैप्सूल्स का एक स्ट्रिप आता है। इस कैप्सूल्स को दोस्तों लैंसेट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। अभी बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में। जैसे कि दोस्तों, ये एक एंटासिड कैप्सूल है। इस कैप्सूल्स के उपयोग पेट में होने वाले गैस और एसिडिटी से होने वाले समस्या को ठीक करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, जैसे GERD, gastroesophageal of reflux disease, खट्टी डकारें आना, पेट भरा भरा सा लगना, heart burn, peptic ulcer, nausea, vomiting, Zollinger Ellison syndrome, पेट में गैस और एसिडिटी से होने वाली किसी भी समस्याओं में आप इस Lapro LSR Capsules को उपयोग कर पाएंगे। अगर इसके डोसेज के बारे में बात करें दोस्तों, एक एडल्ट व्यक्ति पर डे एक कैप्सूल्स ले सकते हैं और दोस्तों इस कैप्सूल्स को आपको खाली पेट लेना है। अभी जान लेते हैं साइड इफेक्ट के बारे में, जैसे diarrhoea, weakness, dizziness, headache, abdominal pain, ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है। यदि आपको इस Lapro LSR Capsules को लेने के बाद इनमें से किसी भी प्रकार साइड इफेक्ट देखने को मिलती है, इस कैप्सूल्स का उपयोग करना तुरंत बंद कर दे और आपके नज़दीक किसी डॉक्टर से परामर्श करें। अभी बात कर लेते हैं प्रिकॉशन के बारे में। कौन कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपको इस Lapro LSR Capsules को उपयोग करना है। दोस्तों, जैसे कि ये एक शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, इस कैप्सूल्स को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। खुद से आप इस Lapro LSR Capsules को उपयोग ना करें। लेने से पहले इसका एक्सपायरी चेक कर ले और दोस्तों ओवरडोज भी आपको इस Lapro LSR Capsules को उपयोग नहीं करना है। प्रेगनेंसी लेडी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इस Lapro LSR Capsules को यूज़ नहीं करना है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको Lapro LSR Capsules के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी।